हाय वीवर्स और कैसे हैं आप सब? और आज हम एक नई वीडियो लेकर आए हैं जिसका नाम है मॉम्स Tips And Remedies। तो मेरी मम्मा आएंगी और आपको कुछ ऐसी अच्छी बातें बताएंगी जो कि आपकी नॉलेज की होंगी। तो मेरी मम्मा को बुलाते हैं क्लैपिंग के साथ। और हाँ, वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
कैसे हैं आप?
हम सब ठीक हैं।
और महरिश के बहुत अच्छे अच्छे फ्रेंड्स महरिश को बड़ा अच्छा अच्छा रिस्पांस देते हैं, उसके वीडियोस पर कमेंट्स करते हैं। अच्छा जी, हम आज अपना एक नया वीडियो का सेशन लाए हैं और उसमें हम आप लोगों के लिए ख़ास तौर पर नन्हे बच्चों की माओ के लिए, जिनके नौमौलूद बच्चे हों, इन्फेंट्स हों या उनसे थोड़े भी बड़े बच्चों के लिए कुछ ऐसी रेमेडीज़ शेयर करना चाहते हैं जिससे आपको कोई फ़ायदा पहुंच सके। क्योंकि जैसे कि आप सब जानते हैं कि इस साल सर्दी का भी कुछ ज़ोर ज़्यादा ही हो, होता जा रहा है, ख़ास तौर पर कराची में, जहाँ पे सर्दी बहुत कम पड़ती है, लेकिन इस साल अच्छी सर्दी हमें मिल रही है। तो सर्दियों में आ, मैं आप लोगों के लिए वो चीज़ें लेकर आऊँगी जो आप लोग अपने घर के किचन से ही इस्तेमाल में लाकर बहुत सी परेशानी से बच सकते हैं या आने वाली बीमारी से भी बच सकते हैं, या अगर आप हॉस्पिटल नहीं जा पा रहे हैं तो वक्ती तौर पर अपनी तकलीफ़ को ख़त्म कर सकते हैं। वैसे तो हम दुआ मांगते हैं कि अल्लाह ताला मेरी कौम को, मेरे सब तमाम मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ मान में रखे, सेहत और आफ़ियत के साथ जो है उनको ज़िंदगियाँ दे, उनके बच्चों को, उनके घर वालों को, सबको अल्लाह सेहत और तंदुरुस्ती के साथ दुनिया में जो है वो ज़िंदगी दे। लेकिन बीमारी और तंदुरुस्ती दोनों का साथ है। बीमारी तो आपके पता ही है कि तंदुरुस्ती और बीमारी एक दूसरे के साथ रहती हैं। तो आज हम आपको तीन ऐसी चीज़ें बताने जा रहे हैं जो ख़ास तौर पर सर्दियों में अगर आप इस्तेमाल करें तो आपको बहुत फ़ायदा हो जाएगा। तो महरिश, आप क्या कहती हैं?
हाँ, तो हम देखते हैं कि वो क्या चीज़ें हैं। मुझे भी बहुत एक्साइटेड हूँ मैं वो देखने के लिए।
अच्छा, जिस तरीके से आपको पता है कि सर्दी का मौसम है और चाहे वो कराची में हो या हमारे मुल्क के किसी भी कोने में, सर्दी सर्दी होती है और ये सर्दी सबसे ज़्यादा ख़तरनाक होती है नौ मौलूद बच्चों के लिए, यानी कि इन्फेंट्स के लिए जो पैदा हुए होते हैं चंद दिनों के या महीने के अंदर के बच्चे, ठीक है। तो अक्सर बच्चों में सीने में ठंड लगने की बहुत सी जो है वो हमें सुनाई देती हैं आवाज़ें कि हमारे बच्चे के सीने में ठंड लग गई। अच्छा, ये सब चीज़ें जो होती हैं कुदरत का एक ये एक निज़ाम है कि रात में ही होती हैं। खांसी भी आपको ज़्यादातर रात में ही आती है। इसी तरह इस तरह के पेट का दर्द, कान का दर्द, ये ज़्यादातर रात में ही होता है, इवन के दांत का दर्द भी। तो ये जो सर्दी का मौसम है, इसमें जो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है वो आपका सीना होता है, इफ़ेक्ट होता है वो आपका सीना होता है। और ख़ास तौर पर नौ मौलूद बच्चों के लिए, तो वो माएँ जो जो आ, मतलब डिलीवर देने डिलीवर करने वाली हैं आजकल में, या जिनके अभी अभी डिलीवरी हुई है, और या उनसे थोड़े बड़े बच्चे भी महीनों के साल के, उनके लिए भी ये, ये Remedy बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद और आज़मूदा है, जो हमारी नानी पर नानी पर दादी अपने ज़माने में इस्तेमाल करती थी और जो हम भूल चुके हैं, क्योंकि नेट का दौर है और लोग ज़्यादातर जो हैं वो दवाइयाँ वगैरह खा के और उसी से जो है वो अपने आप को सही करते हैं, जिसको जिसको करना वक्ती तौर पर कभी हमारे लिए मुमकिन नहीं होता है। तो उस सेंस में आपको क्या करना चाहिए कि अगर किसी बच्चे को रात के वक्त सांस लेने में तकलीफ़ हो रही हो, यानी उसका सीना सीना जो है वो तेज़ या पसलियाँ चल रही हों, जैसे कि खुदा न खास्ता pneumonia जैसा टाइप होता है, क्योंकि आजकल की सर्दी में ऐसा हो जाता है, और जिनके बच्चों का सीना कमज़ोर होता है उनकी पसलियाँ अक्सर सुनने में आती हैं कि वो चल रही हैं, यानी कि उनके सीने से खर खर और अजीब सी आवाज़ आ रही होती है और बच्चा बेचैन हो रहा होता है। उसके लिए एक बहुत ही आज़मूदा और बहुत ही बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है जो आप अपने फौरी तौर पर घर से भी आपके मिल जाती है वो चीज़। और दूसरी बात यह है कि रात बारात दो ढाई बजे आप सोचते हैं कि हम इस वक्त डॉक्टर के पास कैसे जाएं, कहाँ जाएं, तो उस वक्त के लिए ये इस्तेमाल अगर आप करें तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। आपको करना ये है कि अंडा हर घर में होता है, आजकल सर्दियां हैं तो हर घर की ज़रूरत है अंडा। आपने एक अंडा लिया और शहद भी तकरीबन हमारे सारे घरों में शहद भी होता है, तो शहद और अंडा और इसके साथ साथ पेपर, आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत होगी। अगर सीने में बच्चे को ठंड लग गई है और खुदा न खास्ता बच्चे की पसली चल रही है, ऊपर हो रही है सीने, पसलियाँ नज़र आ रही हैं, चल रहा है सीना और बच्चा सांस लेने में या सोने में परेशान हो रहा है, यानी उसके सीने में ठंड बैठ गई है, तो उस सूरत में रात बारात आप कहीं जा नहीं सकते हैं, ख़ासतौर पर माएँ बहुत परेशान होती हैं, तो उनके लिए ये बहुत ही अच्छी Remedy और आसान भी है। आपने क्या करना है, घबराना नहीं है, ठीक है। सबसे पहले तो आपने बिल्कुल घबराना नहीं है, आपने अपने Kitchen में से ही अंडा लेना है, इसको तोड़कर इसके अंदर से सफ़ेदी को अलग कर लीजिए, जर्दी को अलग कर दीजिए, यानी योक जो होती है इसके अंदर येलो वाली, उसको अलग करके सफ़ेदी को अलग कर दीजिए और योक को अलग कर दीजिए, ठीक है। फिर उसको फेंट लें, उसको आप फेंट लें अच्छे से। जब वो फेंट फेंट लें आप, तो आपने क्या करना है, उसमें शहद का एक चमचा, एक चमचा शहद, जो आपका चावल का चमचा होता है जिसमें हम खाना खाते हैं, खाना खाने वाला चमचा एक शहद का लेकर उस फेंटे हुए जर्दी में दोबारा से मिला के फेंट दीजिए, उसमें फेंट दीजिए, यानी कि दोनों को यकजा कर दीजिए, फेंट दीजिए उसको। जब वो आप उसको एक जा कर दें तो एक पेपर लीजिएगा।
कोई भी कागज़, वो भी घर में, हर घर में होता है, कागज़ ले लीजिएगा और उस जो मिक्सचर जो आपने शहद और अंडे की जर्दी का बनाया है उसको इस पेपर में फैला दीजिए। इस पेपर में जर्दी का सारा शहद और जर्दी का मिक्सचर इस पेपर में फैला देंगे आप। फैलाने के बाद जितना साइज़ का बच्चे का सीना हो, अगर तो नौमालूद बच्चा है या कुछ महीनों का बच्चा है तो ज़्यादा छोटा सा सीना होगा, उसी हिसाब से आपने पेपर को उसके साइज़ के हिसाब से पेपर रखना है। बड़ा बच्चा है तो बड़ा पेपर, ज़ाहिर बात है पूरा सीना उसको ढाकना है आपने, यहाँ यूँ ढाकना है आपने सीने को ना इस तरीके से। तो अगर छोटा है तो उसका सीना ढक जाए, जहाँ पसलियाँ होती हैं ना सीने के पास से, वो ढक जाए, ठीक है। क्योंकि इसमें शहद और जर्दी है तो ये बहुत अच्छी तरह से सीने में चिपक जाएगा, यानी कि पेस्ट हो जाएगा ये। जैसी ही पेस्ट आप कर दें, इसको अच्छी तरह से पेस्ट करके और बच्चे को कपड़े पहना दें। जो वो कपड़े गर्म पहना हुआ है, बनियान वगैरह, स्वेटर या जो भी वो आप उसको रोमपर वगैरह जो पहनाती हैं वो पहना दें। बड़ा बच्चा है तो उसको जो वो पहना हुआ होता है उसको पहना के और ढक के उसको सोने के लिए दे दें, सो, वो सो जाएगा। जैसे ये लगेगा इसकी गर्माई से बच्चे को एक तो पहले सबसे पहले सुकून मिलेगा और उसके बाद वो सो जाएगा और फिर सुबह तक वो बहुत सुकून से सोएगा। उसके सीने में जितनी भी ठंड होगी वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो जाएगी। फिर आप सुबह जब भी आपका क्लिनिक खुल जाए तो आप अपने बच्चों को या बच्चे को वहाँ जाके चेकअप ज़रूर करा दीजिएगा। लेकिन ये ऐसा नुस्खा है कि बच्चे के सीने की जैसे भी ठंड होगी, खुदा न खास्ता अगर pneumonia तक का भी हल्का सा अटैक हुआ हो तो वो भी सुकून से इसको लगाने से सो जाता है। सुबह चल के आप अपने किसी जो डॉक्टर हों बच्चों के, या अगर ये ये आप Remedy बड़े में भी यूज़ कर सकते हैं कि आपके खुदा न खास्ता हस्बैंड को सीना कमज़ोर है और हवा लग गई हो तो उसको भी, उनको भी आप लगा सकते हैं और किसी बड़े बच्चे को, किसी किसी को भी आप लगा सकते हैं, इसमें कोई उम्र की कैद नहीं है। और उसके बाद सुबह जब आप हॉस्पिटल जा सकें तो पहली फुर्सत में आप जाके बच्चे का या बड़े का, जिसके पास भी खुदा न खास्ता ये मसला हुआ हो, उसको आप, उनको आप दिखा दीजिएगा। लेकिन ये ऐसा नुस्खा है कि ये हाँ, सौ फीसद बहुत ही आजमुदा नुस्खा है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि ये जब चिपकेगा तो इसको आप खुद मत निकालिएगा, ये खुद ही अपनी जगह छोड़ देगा। जब ये आपके बच्चे की या किसी की भी जिसके आपको सीने में से ठंड बैठ गई है, वो अपनी जगह उसको खींच के खुद ही अपनी जगह छोड़ देगा। जब वो उसमें से ठंड खींच लेगा तो वो खुद खुद निकल जाएगा। तो आप उसको खुद मत निकालिएगा, ये खुद ही निकल जाएगा। और उसके बाद फिर आप उसको साफ़ कर दीजिएगा, नहला दीजिएगा या साफ़ कर दीजिएगा हल्के से उससे, क्योंकि शहद और जर्दी है तो उसको साफ़ कर दीजिएगा गर्म पानी से, तौलिए से साफ़ करके उसको दोबारा से गर्म कपड़े पहना दीजिएगा।
हाँ, तो व्यूअर्स, अगर आप चाहते हैं कि हम इस तरीके की और भी वीडियोस बनाएं तो हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हम
अब
तो अब हम दूसरी वीडियो पे चलते हैं।
यानी दूसरा हम टिप ये बताएंगे, Remedy, कि ये भी सर्दी ही के हिसाब से मैंने आपको बता रही हूँ कि बच्चों को या बड़ों को अक्सर रात में, जैसे मैंने आपसे बताया, खांसी बहुत हो जाती है, तो इस सेंस पे आप ये कर, कर सकते हैं कि रात में खांसी ना रुक रही हो तो आप अदरक का एक टुकड़ा ले लें।
हाँ।
अदरक हर घर में होती है, अदरक ले लें, इस इतने इतना ले लें, बस इतना टुकड़ा ले लें अदरक, उसको छील लें या फिर अच्छी तरह धो कर उसको क्रश कर लें, ठीक है। उसको क्रश करके और उसको निचोड़ लें, उसका पानी निकाल लें। जब उसका पानी निकाल लें तो उसका पानी बहुत आराम से, एक चमचा आराम से निकल जाता है, खाने का चमचा, एक चमचा खाने का अर्क, अदरक का अर्क और एक ही चमचा आपने शहद उसमें मिक्स करके उसका मिक्सचर बना लेना है, अदरक के अर्क का, और ए, उस, उसी चमचे में शहद भी मिक्स करके उसका मिक्सचर बना दीजिएगा और उसको जिसको भी खांसी हो रही है उसको खिला दीजिए, ठीक है। और रात में खिला दीजिए, सो जाएंगे, जो भी खांसी में कदरे कमी आ जाएगी। दिन में भी ये कीजिए, दोपहर में, फिर शाम में और फिर रात, अगर ज़्यादा बहुत खांसी है। और अगर नॉर्मल मतलब सिर्फ रात में ही खांसी उठ रही है तो दिन में दो बार भी ये काम आप कर सकते हैं, दोपहर में और रात सोने से पहले। अदरक का रस और एक चमचा अदरक का रस और एक चमचा शहद मिला के दोनों को खिला दीजिए। ये छोटे बच्चे को भी आप खिला सकते हैं, लेकिन थोड़ा कम खिला दीजिएगा या चटा दीजिएगा, तो उससे भी सीने में जो खांसी हो रही होती है या खुश्क खांसी हो रही होती है, बलगमी खांसी हो रही है, तो उससे बहुत आराम आता है। तीसरी Remedy भी हमारी सर्दी ही के हवाले से है और ये वो Remedy है जो आपको इन सब चीज़ों से आने से पहले ही आपको सेव कर सकती है, वो भी आप अपने Kitchen से ही इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, आपके घर, सब घरों में गरम मसाला होता है साबुत, उसमें एक मसाला होता है दालचीनी, ठीक है। ये दालचीनी स्टिक होती है, आपने इतनी ही एक स्टिक लेनी है, इससे अगर बड़ी भी है तो कोई मसला नहीं है, इतनी ही स्टिक ले लीजिए आप और एक कप पानी ले लीजिए, एक कप पानी ले लीजिए और उसको एक पैन में डाल दीजिए और उसमें ये स्टिक भी डाल दीजिए, ठीक है। ये स्टिक डाल दीजिए दालचीनी और एक गिलास पानी पैन में डाल दीजिए और दोनों को बॉईल होने दीजिए कि एक गिलास पानी वन थर्ड कप रह जाए, यानी वन थर्ड, एक कप पानी वन थर्ड रह जाए, गिलास बोला मैंने, आप कप कर लीजिएगा उसको, वन थर्ड कप रह जाए उसमें, इतना उसको उबालना है, ना बहुत तेज़ आंच करके ना बहुत हल्की, नॉर्मल मीडियम फ्लेम में आपने उसको उबालना है। जब वो बॉईल हो जाए और वन थर्ड कप रह जाए तो उसको आपने छान लेना है। छानने के बाद उसमें आपने हस्बे ज़रूरत शहद मिला दीजिए, हस्बे ज़रूरत, ना बहुत ज़्यादा ना बहुत कम, जैसे आपको पसंद हो, और वो मिक्सचर आपने बना के रख लेना है।
और जिसको भी खांसी है उसको दिन में तीन टाइम पिला दें। या होने का ख़तरा है, जैसे कि बाद लोगों को पता होता है कि सर्दियाँ आ रही हैं, मुझे खांसी होने वाली है या मुझे नज़ला होने वाला है, तो आप ये आम दिनों में भी बच्चों को, बड़ों को पिला सकते हैं, दिन में दो बार, दिन में तीन बार। तो उससे ये होगा कि आपका कुव्वत मुदाफ़ियत जो है, इम्यूनियम सिस्टम इम्यूनियम सिस्टम जो है वो तेज़ हो जाएगा। उससे क्या होगा कि आप बहुत से जरासीम से ये अंदर से आपको स्ट्रॉन्ग कर देगा और सर्दियाँ आते ही आपको जो नज़ले की और खांसी की शिकायत होती है वो नहीं होगी। तो आज के हमारी तीनों रेमेडी सर्दी ही से मुतल्लिक थी और इनको ज़रूर आजमाइएगा क्योंकि ये बहुत ही ज़बरदस्त और आजमूदा रेमेडीज़ हैं जो आपके घर के किचन से ही आराम से आप बना सकते हैं।
हाँ तो व्यूअर्स मैं वापस से कहती हूँ कि अगर आपको ऐसी और हम चाहिए कि हम ऐसी और वीडियोस बनाएं आप लोगों के फ़ायदे के मुतल्लिक, तो हम ऐसी वीडियोस बनाएंगे आपके लिए।
जैसे कि स्किन के मुतल्लिक कोई Remedy आपको मालूम करनी है तो हम Remedy स्किन के लिए भी लाएंगे। उसमें हम स्किन के हिसाब से आपको घरेलू चीज़ों से ही बताएंगे कि आप कैसे अपने स्किन को ग्लो करवा सकते हैं और पिंपल्स के लिए और स्किन के अंदर और मसले मसाइल हो जाते हैं ड्राई और ऑयली, उसके लिए भी मैं बहुत सी चीज़ें आप लोगों के सामने लाऊंगी इसी the Mehrish fun show के प्लेटफॉर्म पर।
अच्छा, और आपको अगर ऐसी हमारी बहुत सारी वीडियोस चाहिए तो आप कमेंट करेंगे कि हमें ऐसी वीडियोस और चाहिए, इनका पार्ट टू लाएं, पार्ट थ्री लाएं, तो हम ज़रूर लाएंगे। तो मैं लास्ट वर्ड कहती भी जाऊँगी, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और
और आपको आ, कुछ भी पूछना हो तो आप हमें कमेंट से पूछ सकते हैं किसी भी चीज़ के बारे में। जैसे जो मैंने आज तीन रेमेडीज़ आपको बताई हैं, अगर आपको उसके बारे में मज़ीद कुछ पूछना है तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, ठीक है।
जी
हम आपकी ज़रूर हेल्प करेंगे। और अल्लाह, हमारी दुआ ये है कि अल्लाह आप सबको बहुत सेहत तंदुरुस्ती की ज़िंदगी दे। ऐसे कोई नुस्खा ना आप इस्तेमाल करें, लेकिन बीमारी और तंदुरुस्ती तो साथ साथ है। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो आप ये तीन जो मैंने आपको बताई हैं, सीने में हवा ठंड बैठने की, खांसी हो जाने की रात में, या इन सब चीज़ों से अपने आप को मजबूत बनाने की तीन रेमेडीज़ मैंने आपको सर्दियों के बारे में बताई हैं। ज़रूर हमें अपने मशवरे से आगाह कीजिएगा और the Mehrish fun show को देखते रहिएगा एंड तक।
अपना बहुत सा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।